Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. क्या हाल है आप लोगों के? सुपर डुपर मौज मस्ती चल रही है कि नहीं ये बता दो। सबसे पहले फुल ऑन मौज मस्ती के साथ हम पढ़ते हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं भाई एक्सरसाइज 2.3 का Question Number 2। आप लोग भी पढ़ेंगे मेरे साथ और बहुत आसानी से कर लेंगे इसको हम सॉल्व। राइमिंग नहीं बनी ना, चलो कोई नहीं, अगली बना लेंगे। सो क्वेश्चन कह रहा है if the product of two whole number is zero. क्या भाई, अगर किन्हीं दो होल नंबर, भैया होल नंबर क्या होते हैं याद दिला देता हूँ। देख डब्ल्यू लिखा है मतलब होल नंबर एंड एन लिखा है मतलब नेचुरल नंबर। होल नंबर होते हैं जो जीरो से शुरू होते हैं और आगे इन्फिनिटी तक जाते हैं, और नेचुरल नंबर वो होते हैं जो वन से शुरू होते हैं और आगे इन्फिनिटी तक जाते हैं। बस इतना याद रखना। तो कह रहे हैं कि किन्हीं दो होल नंबर्स को मल्टीप्लाई करा अगर हमने, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि उनमें से, और हाँ दो नंबर को मल्टीप्लाई करा और जीरो आ गया। क्या मतलब, कोई दो नंबर थे उनको मल्टीप्लाई करा और जीरो आ गया, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि या तो ये नंबर या ये दोनों ही नंबर जीरो हैं? और इसको जस्टिफाई करो एग्जाम्पल के साथ। इस अब देखो लास्ट ही क्वेश्चन में मैंने एक कॉन्सेप्ट आपको समझाया था। कॉन्सेप्ट कहता है कि जीरो से अगर लड़ाई करोगे, यानी कि जीरो से मल्टीप्लाई करोगे कोई भी चीज़, तो वो जीरो बन जाएगी। तो अगर आंसर में जीरो है तो इसका मतलब या तो ये या ये कुछ ना कुछ तो जीरो होगा, क्योंकि जीरो एक ऐसा नंबर है ना यार गजब का कि वो कभी किसी और से नहीं आता। जैसे कि अब मैं समझाता हूँ एग्जाम्पल से। अगर एक नंबर है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी कैसे कैसे आ सकता है? आप लिख सकते हो five into four twenty, two into ten twenty, ten into two twenty, right. इतने तरीके हैं ट्वेंटी लिखने के। बट क्या अगर आप जीरो लाना है आंसर में तो क्या कोई ऐसे दो तीन नंबर से ला सकते हो? नहीं, जीरो के लिए आपको कोई ना कोई एक नंबर हमेशा जीरो रखना पड़ेगा। तो वही यहाँ पे है आंसर, देख सकते हो आप एग्जाम्पल्स के साथ। फाइव को मल्टीप्लाई करो जीरो के साथ जीरो आ रहा है, एट को जीरो करो और दोनों जीरो करें तब भी जीरो आ रहा है। तो इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा था, बस हमारा कॉन्सेप्ट को इसने पॉलिश कर दिया, ठीक है। तो बस अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो फटाक से लाइक मारो ऐसे अमेजिंग अमेजिंग सॉल्यूशन देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मौज मस्ती करते रहिए।